रक्ष महोदय अंग्रेजों की खूद्रिष्टी आरंब से ही धन धान्य से परिपूर्ण पंजाब पर्थी, वे उसे खड़ापना चाहते थे, परन्तु सिखों के बढ़ते प्रभाव से भी वे भली भांती परिचित थे, अतह वे अवसर की प्रतिक्षा कर रहे थे, पठानों से युद्ध के बाद सिखों को कमजोर समझ कर, अन्तता उन्होंने पंजाब पर आक्रमन कर दिया, लेकिन सिखों की शक्ती का गलत आकलन करकी, उन्होंने भारी भूल की थी, सिखों के रहते पंजाब को भी तना अंग्रेजों के लिए असंभव था, महाराजा रणजीत सिंह के नेतित में खालसा सरदारों ने अंग्रेजों को नाकों चने चबाने के लिए विवश कर दिया था, सरदार अरजुन सिह, महान खालसा सरदारों के वन्शस थे, वे परिवार सहित अपने गाउं में रहते थे, सरदार अरजुन सिह, क्रांतिकारी विचारों से ओत प्रोत और वतंत्र चिंतन के पक्षधर थे, देश भक्ति और वीरता का गुण उन्हें विरासत में मिला था, यही कारण था कि वे निडर होकर समाज में व्याप्त पुरानी मान्यताओं और कुरीतियों का विरोध करते थे, उनका कहना था कि संसार में मनुश्य की पहचान उसकी धार्मिक, सामाजिक या आर्थिक स्थिति से नहीं, अपितु, उसके सतकर्मी गुणों से पूनी चाहिए, माना होता ही, आपसी प्रेम सनेह और सौहाद्र पुर्ण व्यवहार को फुद्पन करती है, इसलिए मनुश्य को केवल इसी का अनुसरण करना चाहिए, इनहीं प्रगतिवादी, विचारों के कारण, अन्य लोगों के बीच, उनकी विद्वत्ता की धाक जम गई थी, पैरा, तरदार, अरजुन सिह, मुख्यता, खेती बाड़ी करके, परिवार का भरन पोशन करते थे, समय बचने पर, छोटे मोटे रोगों का उपचार करना भी, उनकी दिंचरिया में समिलित था, उनका विवार, जय कौर के साथ हुआ, जो स्वाभिमानी, सहनशील, प्रगतिशील, विचारों तथा, देश भक्ती से, ओत प्रोत महिला थी, पती की भाती उनमें भी रास्ट्र के लिए सर्वस्व नियोचावर करने की भावना कूट कूट कर भरी हुई थी, इसी प्रकार दोनों पती पतनी एक दूसरे के पूरक बनकर रास्ट्र सेवा में लीन थे, विवाह के बाद, जय कौर ने तीनों पुत्र, सरदार किसन सिह, सरदार अजीद सिह और सरदार स्वर्ण सिह को चन में दिया, यह इश्वरी वर्दान ही था कि तीनों बालकों में पिता के सदगुणों का यथोचित समाविश्ट था, निर्भीकता, इस्पस्टवादिता, मानावता और देशभक्ती विरासत में मिली थी, यद्यपी ततकालिन समाज से अनेक कुरीतियां विदा ले चुकी थी, लेकिन फिर भी ऐसी अनेक सामाजिक माननिताएं एवं रीति रिवाज प्रशलिथी जिन से समाज का प्रत्येकवर्ध तरस्त था, ऐसे समय में स्वामी दयानंद सरस्वती ने समाज उत्थान के उद्देश से आरे समाज की इस्थापना की, प्राचिन साल से प्रचलित सामाजिक बुराईयों को समाप्त कर समाज को उनसे उबारना ही इसका लक्ष था, करतार अर्जुन से प्रारंब से ही आरे समाज की नीतियों एवं कारियों से अत्त प्रभावित थे,